हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कल के मार्केट analysis के ऊपर, यानी कि कल के मार्केट सेशन के लिए मैंने जो जो Stocks फाइंड करके रखे वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ और साथ में ही निफ्टी और बैंक निफ्टी के व्यूज भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। टाइटल पढ़ के आपको यहाँ पर से पता चल ही गया होगा कि मार्केट एक ब्रेक और मेक लेवल पर है। अगर मार्केट यहाँ पर से सस्टेन कर लेता है तो ही हमें यहाँ पर से कोई अपसाइड मूवमेंट देखने को मिल सकती है, अदरवाइज फिर से एक मार्केट में करेक्शन देखने को मिल सकता है। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ, इसके पीछे का पूरा टेक्निकल रीजन आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। यहाँ पर हम analysis को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर निफ्टी और बैंक निफ्टी का चार्ट देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि निफ्टी का यहाँ पर वन आवर का टाइम फ्रेम का चार्ट लगा हुआ है। हमारे यहाँ पर निफ्टी में analysis क्या थी, अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो हमने यहाँ पर analysis ये मैं हर रोज आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एक ट्रेंड लाइन है, यहाँ पर प्राइस ने रेजिस्टेंस लिया, देन प्राइस यहाँ पर से नीचे गिर रही है। फिर भी यहाँ पर मैंने आपको एक सपोर्ट बोला था। अगर हम यहाँ पर से वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप क्लियरली देख सकते हो कि यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर बन रहा था, एक बहुत ही अच्छा सा इंपल्स मूव, उसके बाद में करेक्शन और एक इंपल्स मूव, उसके बाद में करेक्शन। पर ये करेक्शन तब तक वैलिड होता है जब तक वो अपने 0.618 को ब्रेकडाउन ना करे। अगर हम यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज करेंगे, हमें सिंपल से यहाँ पर फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लेना है और पूरा यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक लगाना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि मार्केट ने प्रीवियस वीक में 0.618 पे एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया था और प्राइस ने यहाँ पर क्लोजिंग दी थी। पर आज प्राइस ने आप देख सकते हो कि बहुत ही बड़ा गैप डाउन ओपनिंग दिखाया और वो H D F C bank के रिजल्ट की वजह से था। H D F C bank भी बहुत ही बड़ा गैप डाउन खुला और उसकी वजह से निफ्टी और बैंक निफ्टी में दोनों में भी एक बहुत ही अच्छा गैप डाउन देखने को मिला। पर यहाँ पर हमें बहुत ही अच्छा ट्रेड मिला। मैंने आपके साथ में ये लेवल्स कल ही शेयर करके रखे थे। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.786 का लेवल मैंने आपको क्लियरली आपके साथ में शेयर किया था। मैंने बोला था कि अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेक करता है तो नेक्स्ट लेवल होने वाला है 0.786 का। पर मार्केट ने यहाँ पर बहुत ही बड़ा गैप डाउन दिखाया, प्राइस इसके नीचे ओपन हुआ, यहाँ पर एक बहुत ही अच्छे से पुल बैक लगाया और यहाँ पर से गिरा। अगर वही एक्टिविटी हम थोड़ा सा 15 मिनट टाइम फ्रेम में देखेंगे तो आपको यहाँ पर से क्लियर हो जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस यहाँ पर खुला, ऊपर गया, एक इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया, आप यहाँ पर एंटर हो सकते हो, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस रहेगा और वन इस टू टू आप यहाँ पर से बहुत ही अच्छे से कैप्चर कर सकते थे। तो शायद आपको यहाँ पर से बहुत ही अच्छी trading की अपॉर्चुनिटी मिली होगी। अभी कल मैं यहाँ पर से किस तरीके से ट्रेड करना चाहूंगा तो सिंपल आप देख सकते हो कि अभी मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है। ये जो लोज यहाँ पर लगे थे, प्राइस ने जब यहाँ पर सपोर्ट लिया था, ये मेरे लिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। और अगर मुझे यहाँ पर trading अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी होगी तो मैं सिंपल आपके साथ में दो ट्रेंड लाइन शेयर करना चाहता हूँ। सबसे पहले ये ट्रेंड लाइन, मैंने ये ट्रेंड लाइन आपके साथ में पहले भी शेयर करके रखी है और सेकेंड ट्रेंड लाइन हमारी ये है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये ट्रेंड लाइन बहुत ही अच्छे से काम कर रही है। काइंड ऑफ यहाँ पर फॉलिंग चैनल पैटर्न बना रही है प्राइस ने, यहाँ पर बहुत ही अच्छा रिस्पेक्ट किया, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो और अभी देख सकते हो कि प्राइस किस तरीके से इसके आसपास trading कर रहा है। अभी यहाँ पर से हमें कल trading की अपॉर्चुनिटी किस तरीके से मिल सकती है। एक trading अपॉर्चुनिटी यहाँ पर से बन सकती है कि प्राइस छोटा सा गैप अप खुले, कोई रिजेक्शन कैंडल बनाए और उसके बाद में प्राइस यहाँ पर से फॉल कर सकती है। और सेकेंड सेटअप यहाँ पर से बन सकता है जो कि बाइंग का है, हमें कम क्वांटिटी के साथ में ट्रेड करना है। ये जो लेवल है आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये लेवल आपके साथ में शेयर भी कर देता हूँ। ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है हमारे लिए, 0.786 का लेवल है। अगर प्राइस 17,240 को ब्रेकआउट करता है, यहाँ पर कोई पुल बैक दिखता है तो यहाँ पर से हम बहुत ही अच्छा लॉन्ग का ट्रेड ले सकते हैं। दो टारगेट्स आपको यहाँ पर से बताना चाहूंगा। फर्स्ट टारगेट ये वाला जो हाई यहाँ पर लगा था, ये फर्स्ट टारगेट, एंड देन 0.618 का सेकेंड टारगेट हमारा यहाँ पर होने वाला है। ये दोनों भी लेवल्स आपके साथ में शेयर करता हूँ। तो कुछ इस तरीके की trading अपॉर्चुनिटी यहाँ पर से मैं फाइंड करने का ट्राई करूंगा। और अगर प्राइस गैप डाउन खुलती है तो सिंपल सा मुझे इस वाले लेवल का ब्रेकआउट चाहिए, देन यहाँ पर से मैं कोई अच्छी trading अपॉर्चुनिटी ढूंढना चाहूंगा, अदरवाइज इसके बीच में यहाँ पर मैं ट्रेड नहीं लेना चाहूंगा। अभी यहाँ पर से बैंक निफ्टी के ऊपर चलते हैं। बैंक निफ्टी में बहुत ही इंटरेस्टिंग analysis है क्योंकि बैंक निफ्टी अपने 0.618 पे लेवल पे आ चुका है और ये सारे लेवल्स मैंने आपके साथ में शेयर किए हुए थे। मेरी analysis क्या थी जो कि मैंने आपके साथ में शेयर की हुई थी, यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस वाली ट्रेंड लाइन है, यहाँ पर एक फेक ब्रेकडाउन हुआ, उसके बाद में प्राइस ने यहाँ पर बहुत ही अच्छा कंसोलिडेशन दिखाया और वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर हम यहाँ पर चलेंगे तो यहाँ पर भी सिमिलर स्ट्रक्चर बन रहा था। आप यहाँ पर भी देख सकते हो कि बहुत ही अच्छा सा इंपल्स मूव, उसके बाद में रिट्रेसमेंट, और आप यहाँ पर देख सकते हो कि फिर से एक अच्छा सा इंपल्स मूव दिखा, उसके बाद में प्राइस यहाँ पर रिट्रेसमेंट ले रहा है, ठीक है। और अभी प्राइस 0.618 पे रही। अगर मैं यहाँ पर भी फिबोनाची रिट्रेसमेंट का टूल लूँ, एकदम यहाँ पर बॉटम से लेके मुझे टॉप तक खींचना है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो 0.618 पे आ चुका है। यहाँ पर भी एक बहुत ही अच्छी trading अपॉर्चुनिटी बनी, हमने यहाँ पर डिस्कस किया हुआ था। अगर ये कंसोलिडेशन ब्रेकडाउन करता है, यहाँ पर से अगर ये कंसोलिडेशन ब्रेकडाउन करता है तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है 0.5 और उसके बाद में होने वाला है 0.618। और आप देख सकते हो कि प्राइस ने इसके यहाँ पर ओपन किया, यहाँ पर से रिजेक्शन लिया, नीचे गया, एग्जैक्टली प्राइस ने सपोर्ट कहाँ पर लिया, 0.618 पे लिया और यहाँ पर से हमें बाइंग मोमेंटम देखने को मिला। अभी कल मैं यहाँ पर से किस तरीके से ट्रेड करना चाहूंगा, अगर हम 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो यहाँ पर भी हम गैप फिलिंग की स्ट्रैटेजी यूज कर सकते हैं। प्राइस देख सकते हो कि यहाँ पर आप बाइंग मोमेंटम देख सकते हो, यहाँ पर आप बाइंग मोमेंटम देख सकते हो, बाइंग मोमेंटम बढ़ रहा है और यहाँ पर से सेलिंग मोमेंटम थोड़ा सा यहाँ पर डाउन हो रहा है। कल अगर हमें यहाँ पर से कोई अच्छा सा ब्रेकआउट देखने को मिले और एक वीक पुल बैक चाहिए हमें, और वीक पुल बैक के बाद में यहाँ पर से हम बहुत ही अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। सिर्फ हमें प्राइस का मोमेंटम चेक करना है। यहाँ पर से हमारा एक फाइनल टारगेट होने वाला है जो कि 0.382 का लेवल है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि 0.382 का लेवल है। ये तीनों भी लेवल्स आपके साथ में यहाँ पर शेयर करता हूँ।
और हमें यहाँ पर पार्शियली टारगेट्स यहाँ पर बुक करने करने क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, क्योंकि यहाँ पर से एक बहुत ही बड़ा गैप अप ओपनिंग हमें देखने को मिला था। और यहाँ पर से मैं आपको सिंपल बताना चाहता हूँ कि 36,450 का लेवल यहाँ पर ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अगर प्राइस इसके नीचे कोई डेली क्लोजिंग, मुझे डेली क्लोजिंग चाहिए, अगर यहाँ पर कोई डेली क्लोजिंग देती है तो यहाँ पर से हमें बहुत ही अच्छा करेक्शन फिर से बैंक निफ्टी और निफ्टी में दिखाई दे सकता है, क्योंकि निफ्टी में ऑलरेडी इंपॉर्टेंट 0.618 का ब्रेकडाउन हो चुका है। बैंक निफ्टी अभी यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, अगर बैंक निफ्टी भी ब्रेक कर देगा तो दोनों भी यहाँ पर इंडाइसेस में बहुत ही अच्छा करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। इसी वजह से 36,450 का लेवल हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करने वाला है। अगर डेली क्लोजिंग इसके नीचे मिलती है तो इसके नीचे हम बहुत ही एग्रेसिव सेलिंग यहाँ पर प्लान कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है मेरे निफ्टी और बैंक निफ्टी का analysis. अभी यहाँ पर से थोड़ा सा स्टॉक्स की तरफ चलते हैं। सबसे पहला यहाँ पर स्टॉक मैंने सिलेक्ट किया है कोलपाल। कोलपाल क्यों किया है? ऑलरेडी हमारा यहाँ पर स्विंग ट्रेड चालू है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो यहाँ पर आई बटन पे ऐड कर दूंगा। यहाँ पर analysis बहुत ही सिंपल है, आप यहाँ पर देख सकते हो प्राइस यहाँ पर रिट्रेसमेंट ले रहा था, यहाँ पर बहुत ही अच्छा एक्यूमुलेशन हुआ, उसके बाद में ट्रेंड लाइन और रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, प्राइस ने रिटेस्ट लिया, उसके बाद में और एक इंपल्स मूव, उसके बाद में और एक पुल बैक, और यहाँ पर से फिर से एक इंपल्स मूव हमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर से वन आवर के टाइम फ्रेम में चलेंगे, यहाँ पर बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची को खींचेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि एक्यूरेटली 0.618 पे यहाँ पर प्राइस आ चुका है और यहाँ पर से हमें इंपल्स मूव देखने को मिल सकती है। और अगर आपको कंफर्मेशन चाहिए होगा तो हम यहाँ पर 15 मिनट टाइम फ्रेम में भी जा सकते हैं और आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो यहाँ पर बहुत ही अच्छा inverted head and shoulder pattern बना रहा है और डाउन ट्रेंड लाइन का भी ब्रेकआउट कर चुका है। अगर नेक लाइन को कल ब्रेकआउट कर देता है, कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से बहुत ही अच्छी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। अभी यहाँ पर से नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है गेल। गेल भी अपने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस पे आ चुका है। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये प्रीवियस हाइट जो है वो प्राइस यहाँ पर पहुंच चुका है। और अगर और भी कंफर्मेशन चाहिए तो हम यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल ले सकते हैं और प्रीवियस करेक्शन को टॉप से लेके बॉटम तक सिंपल सा लगाना है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस जो है वो 1.272 पे आ चुका है और यहाँ पर आके प्राइस एक रिजेक्शन कैंडल बना रहा है, इन्वर्टेड हैमर कैंडल बना रहा है। इसी वजह से प्राइस रेजिस्टेंस पर भी है और फिबोनाची रेजिस्टेंस पर भी है, इसी वजह से एक करेक्शन हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है गेल में और इसी वजह से हम यहाँ पर सेलिंग का ट्राई कर सकते हैं। सिंपल हमें 15 मिनट टाइम फ्रेम में जाना है। यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट अप ट्रेंड लाइन है, अगर प्राइस इसका कोई ब्रेकआउट कर देती है तो कोई भी यहाँ पर पुल बैक देखकर हम बहुत ही अच्छी शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। ठीक है, तो ये है मेरे स्टॉक्स के analysis और निफ्टी और बैंक निफ्टी का analysis. होप है आपको analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.